Hi friends, so RVUNL ने 18 मई को एक प्रेस नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उन्होंने मेंशन किया है ईडब्ल्यूएस का एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में एंड Form Reopen होंगे या नहीं इसके बारे में उन्होंने मेंशन किया है। तो चलिए सीधा हम नोटिफिकेशन पे चलते हैं। तो ये देख सकते हैं उनका नोटिफिकेशन। मैं इस वीडियो के अंत में आपको बता दूंगा कि ये नोटिफिकेशन आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है इसको। तो सबसे पहले हम टाइटल देख लेते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं आप राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड। इसके नीचे आप देख सकते हैं आर्थिक पिछड़ा वर्ग के नियमों में संशोधन के कारण विद्युत निगमों में सीधी भर्ती हेतु आवेदन प्रक्रिया के लिए संशोधित विज्ञप्ति शीघ्र जारी की जाएगी। इसका मतलब यह है कि अभी कोई ऑफिशियल डेट इन्होंने जारी नहीं की है। इसमें उन्होंने केवल ये मेंशन किया है कि ईडब्ल्यूएस के लिए जल्दी Form Reopen होंगे। तो हम नीचे अब देख लेते हैं। देखो यहाँ पे देख सकते हो आप कि जयपुर 18 मई 2021 का ये जो है नोटिफिकेशन है। अब बहुत से मेरे पास क्वेरीज और डाउट्स हैं आप लोगों के, तो उन्हीं के आधार पे मैंने यहाँ पे जो है सेवन क्वेश्चंस फॉर्म किए हैं, मतलब सात क्वेश्चंस मैं बनाया आपके डाउट्स के आधार पे, और मैं इन सभी का जवाब दूंगा इसी प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से। तो सबसे पहला डाउट है लोगों का कि Form Reopen होंगे या नहीं। तो चलिए हम इस डॉक्यूमेंट को पढ़ लेते हैं कि वहाँ पे क्या मेंशन है इसके बारे में। सबसे पहले यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि कितने पदों पे भर्ती के लिए उन्होंने जो है नोटिफिकेशन निकाला था पहले। तो हम पढ़ लेते हैं यहाँ से, राजस्थान के पांचों विद्युत निगमों में सहायक अभियंता, कनिष्ठ अभियंता, कनिष्ठ रसायनज्ञ, लेखाधिकारी, कार्मिक अधिकारी एवं सूचना सहायक के कुल एक हज़ार पिचहत्तर पदों पर भर्ती हेतु राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड द्वारा 23-24 फरवरी को विभिन्न समाचार पत्रों में विज्ञापन जारी करके और ये सिक्सटीन मार्च तक जो है आमंत्रित किए गए थे। ठीक है, इसके बाद इन्होंने दे रखा है और जितनी पोस्ट है उनके बारह सौ पचानवे पदों पर भर्ती हेतु राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड द्वारा भी तेईस चौबीस फरवरी 2021 को विज्ञापन जारी कर दो मार्च से बाईस मार्च 2021 तक आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए थे। ठीक है, तो ये तो इन्होंने बता रखा है कि इन्होंने कब कब जो है नोटिफिकेशन जारी किए थे, विज्ञापन जारी किए थे, जो भी आपके एग्जाम से उससे रिलेटेड। तो इसके नीचे देख लेते हैं। देखो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है इनका जो मेन इस प्रेस विज्ञप्ति का जो मोटो है वो ये है कि इन्होंने मेंशन किया कि इस दौरान राज्य सरकार ने आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों को आयु व फीस में अन्य आरक्षित वर्गों के समान सीधी भर्ती में छूट देने का निर्णय लिया तथा उसके अनुरूप राज्य के पांचों विद्युत निगमों ने भी अपने नियमों में आवश्यक संशोधन किया है। तो जो पहला डाउट आपका है, जो पूछ रहे हैं आप लोग कि Form Reopen होंगे या नहीं, तो hundred and one percent Form Reopen होंगे और फॉर्म केवल ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ही रीओपन नहीं होने वाले। ये चाहे आप जनरल कैटेगरी से हो, चाहे आप रिजर्व हो, अनरिजर्व हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फॉर्म सबके लिए रीओपन होंगे। अगर आपने अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो देखो इसमें दे रखा है यहाँ पे नीचे, EWS के साथ ही आरक्षित व अनारक्षित वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पूर्व में आवेदन नहीं किया है, सपोज आप भूल गए हो या आप मिस कर गए हो उसको, तो और आपने या आवेदन तो कर दिया लेकिन फीस जमा नहीं कराई, तो वो भी क्या होगा, आपका आवेदन रद्द माना जाता है। तो ऐसे कैंडिडेट भी अब आवेदन कर सकेंगे। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने उस टाइम चांस मिस कर दिया, इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया, तो आपके पास अब मौका होगा, आप जो है इसको फिल कीजिए फॉर्म को और आराम से जो है आप इसको भर सकते हैं और आपका जो है आईडी कार्ड वगैरह आ जाएगा इसका। तो सीधी सी बात है कि आपके पास एक चांस है इस, इस बार इस फॉर्म को भरने का और एग्ज़ाम देने का। तो, तो आपका पहला क्वेश्चन का डाउट मैंने क्लियर कर दिया, Form Reopen हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा, कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, तो ये डाउट भी मैंने आपका क्लियर कर दिया कि फॉर्म सभी भर सकते हैं, जो भी नए कैंडिडेट होंगे। तो एक चीज़ और है, मान लो आपने फॉर्म मार्च में भर दिया, अब आप चाहते हो कि इस बार भी भरना चाहते हो तो भर सकते हो, ठीक है, भर सकते हो। जैसे कई लोगों के क्या है जो, अ, उस time TSP non TSP का इशू आ रहा था, तो इस वजह से अगर आपको थोड़ा भी डाउट है तो आप फॉर्म भर देना। लेकिन अगर, अ, अगर आपको लगता है कि ठीक है कोई इशू नहीं है टीएसपी नॉन टीएसपी का, देखो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि गवर्नमेंट वैसे तो है ना ऐसा कुछ स्टेप नहीं लेगी कि अगर आपने नॉन टीएसपी, टीएसपी भर दिया है तो आपको कोई बहुत ज़्यादा इशू होगा। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट इसमें थोड़ी रियायत तो देगी क्योंकि बहुत से लोगों ने गलती करी है, ठीक है। पर फिर भी अगर आपको थोड़ा, थोड़ा सा भी डाउट है, अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है और आप, अगर आपको पैसे की कोई दिक्कत नहीं है तो आप नया फॉर्म भी भर सकते हैं। तो मेरी सलाह यही है, आप अपने विचार में जो सही हो वो करें, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा, यहाँ पे फॉर्म सभी भर सकते हैं, नए कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं और नए कैंडिडेट फॉर्म भरते समय टीएसपी नॉन टीएसपी का अच्छे से ध्यान रखिएगा। मैं फिर से मेंशन कर रहा हूँ, पिछली बार बहुत लोगों ने गलती करी है। तो दो चीज़ें मैं आपका, दो डाउट तो मैं आपके क्लियर कर चुका हूँ, ठीक है। तीसरी चीज़ है, EWS कैंडिडेट्स को दोबारा फॉर्म भरना हो गया नहीं। तो देखो, अगर EWS वालों ने फॉर्म भर दिया है ऑलरेडी, तो आपने जो एक्स्ट्रा पैसे दिए हैं वो वापस मिल जाएंगे आपको। तो सपोज सोलह सौ रुपये आपने पे कर दिए, तो हज़ार रुपये अगर फीस रखती है गवर्नमेंट, अभी पता नहीं है उसका भी कंफर्म नहीं है, अगर हज़ार फीस रखती है तो छः सौ रुपये आपको वापस हो जाएंगे, आठ सौ रखती है तो आठ सौ वापस हो जाएंगे। तो अगर आपने पहले ही फॉर्म भर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको एक्स्ट्रा पैसे वापस कर देगी गवर्नमेंट, ठीक है। तो दोबारा फॉर्म फिल करने की ज़रूरत नहीं है आपको, कुछ भी एक्स्ट्रा फॉर्म फिल करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ हो गया आपका, यहाँ से ये डाउट क्लियर हो गया। अब एक फॉर्म एडिट कर सकते हैं नहीं, तो देखो यहाँ पे हम देख लेते हैं।
पहली बात तो ये ईडब्ल्यूएस के विद्यार्थियों को आयु और फीस में छूट देने के लिए ये निर्णय लिया गया है, इसलिए प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। अब देखो इसमें जो क्या, क्या एक चीज़ क्या दे रखी है, मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। इसमें उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है, देखो एक चीज़ ये देखो, ऐसे समस्त अभ्यर्थी जिन्होंने पूर्व में सफलतापूर्वक आवेदन कर दिया है तथा साथ ही साथ फीस भी जमा करा दी है को पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस, इस लाइन से आप क्या समझते हैं? देखो इस लाइन से मुझे इतना समझ में आ रहा है कि अगर आपने पहले फॉर्म भर दिया ना मार्च में, तो फॉर्म आपको दोबारा भरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसमें कहीं भी ये नहीं दे रखा कि आप एडिट कर सकते हो या नहीं। तो देखो इस, इस चीज़ का पता हमें बाद में चलेगा, इस चीज़ का भी पता नहीं चलेगा कि फॉर्म एडिट हो गया नहीं। अगर Form Reopen हो, होते हैं तो या तो सबके लिए रीओपन होंगे, मतलब एडिट भी कर पाएंगे, या जो नए भरना चाहते हैं ना फॉर्म, नए लोग भरना चाहते हैं वो भर पाएंगे, पुराने लोग जो भर चुके हैं वो एडिट नहीं कर पाएंगे। तो दो ही केस बनेंगे, या तो आप एडिट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो अभी इसके बारे में कहना मुश्किल है क्योंकि इसमें नोटिफिकेशन में कुछ अच्छे से मेंशन कर नहीं रखा है, ठीक है। तो चार डाउट्स क्लियर हो गए आपके। तो पांचवें पे चलते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर। तो चलिए पढ़ते हैं भाई सेंटर के बारे में क्या दे रखा है। एक मैंने आपको फीस के बारे में दे रखा था, तो देखो यहाँ पे मेंशन कर रखा है इन्होंने। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पूर्व में निर्धारित फीस के अनुसार अधिक राशि जमा कराई है को नवीन दर की तुलना में अधिक भुगतान की गई राशि निगमों द्वारा स्वतः लौटा दी जाएगी। वो मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया था कि अगर आपने हज़ार रुपये दे दिए, सो आपने सॉरी आपने सोलह सौ दे दिए तो और हज़ार फीस है EWS की, तो छः सौ आपको वापस मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। तथा इसके लिए उन्हें पृथक से कोई आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। प्रमुख शासन सचिव ने यह भी बताया कि कोरोना महामारी के मद्देनजर लिए गए एक अन्य महत्वपूर्ण निर्णय अनुसार उक्त सभी पदों हेतु अब परीक्षा केंद्र केवल राजस्थान राज्य में ही रखे जाएंगे। तो जो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी कि भाई सेंटर कहाँ होंगे, ठीक है, तो एक आपका डाउट ये हो गया, एक आपका डाउट हो गया सेंटर वाला, ठीक है। तो जो एग्जामिनेशन सेंटर है तो वो राजस्थान के अंदर ही होंगे। तो देखो राजस्थान के अंदर आपने कितने दिए थे, छः सेंटर भरे थे, ठीक है। तो सिक्स सेंटर्स हमने भरे थे, तीन राजस्थान के अंदर, तीन राजस्थान से बाहर। तो जो आपने टॉप थ्री भरे थे ना राजस्थान के लिए, तो मुझे जहाँ तक लगता है कि उनमें से आपको कोई एक सेंटर मिल जाएगा। जैसे मान लो आपने अजमेर, कोटा और सीकर भर दिया, तो आपको इन तीनों में से कोई एक मिल जाएगा। और अगर आपको इन तीनों में से एक नहीं मिला तो फिर रैंडमली गवर्नमेंट आपको कोई ना कोई जो है सेंटर अलॉट कर देगी, पर वो राजस्थान के अंदर ही करेगी। अब इसके बारे में मुझे एक दो डाउट से मैं आपसे अभी डिस्कस करूंगा वो, कि देखो एग्जामिनेशन सेंटर्स, पहली चीज़ तो राजस्थान गवर्नमेंट के पास अगर सिस्टम्स की कमी नहीं थी तो इन्होंने एग्जामिनेशन सेंटर पहले बाहर दिए ही क्यों, मुझे तो ये डाउट है। एक तो मुझे एक ये भी बहुत ज़्यादा इसमें कंफ्यूजन हो रही है कि क्या हमारे पास इनफ रिसोर्सेज है गवर्नमेंट के पास? क्योंकि राजस्थान गवर्नमेंट ने जब भी कंप्यूटर की एग्ज़ाम लेती है ना, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स लेती है, तो कोशिश उनकी ये रहती है कि नोएडा वगैरह को भी सेंटर बनाए, क्योंकि नोएडा में जो है काफ़ी बड़े-बड़े एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं। और कोविड में क्या है, मुझे जहाँ तक लगता है दूर-दूर बैठाएंगे, एक कैंडिडेट और दूसरे के बीच में काफ़ी गैप होगा। तो अगर ऐसा करते हैं तो इतने सिस्टम से कहाँ से लाएंगे, मुझे इस चीज़ को के ऊपर भी डाउट है। तो अब ये आने अगले नोटिफिकेशन में डाउट क्लियर हो सकता है ये, ठीक है। तो एग्जामिनेशन सेंटर का तीन सेंटर तो इन्होंने दे दिए, पर एग्ज़ाम एक साथ इतने लोगों की ऑनलाइन करवाएंगे कैसे? क्योंकि पहले सेंटर्स की कमी थी तभी तो ये बाहर भेजते थे। तो इस चीज़ को भी देखना है कैसे मैनेज करते हैं, गवर्नमेंट कैसे मैनेज करेगी इसको। <clears throat> तो सेंटर्स के बारे में मैंने आपको डिस्कस डिटेल में बता दिया कि सेंटर जो है राजस्थान के अंदर ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्ज़ाम डेट के बारे में। <clears throat> तो इससे पहले मैं राजस्थान जीके के बारे में बता देता हूँ आपको। राजस्थान जीके के बारे में इस पूरे नोटिफिकेशन में एक भी स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है, कि जीके में क्या ऐड होगा नहीं होगा, वो यहाँ पे नहीं बताया इन्होंने। तो 48 क्वेश्चंस का जो 48 मार्क्स का जो आपको सभी को मतलब एक डाउट है कि होगा या नहीं होगा। और जैसा कि यह यही ये एक नोटिफिकेशन हमारे पास आया था पहले, ठीक है, ये उपेन यादव जी ने सबको मतलब शेयर किया था ये ट्विटर पे, वहीं से मैंने इसको डाउनलोड किया है। तो आप देख सकते हैं इसमें इन्होंने जो है 48 मार्क्स का जो मेंशन कर रखा है, ठीक है, कि सारे अदर सब्जेक्ट्स के सब्जेक्ट के मार्क्स कम करके और जीके में ऐड कर देंगे। तो इसका अभी तक कुछ भी ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आया है अभी तक तो, ठीक है। तो जीके का अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है। अब लास्ट जो क्वेश्चन है वो है एग्ज़ाम डेट। तो एग्ज़ाम डेट देखो, अब मैं आपको एक दो चीज़ें बताना चाहता हूँ एग्ज़ाम डेट किस पे निर्भर करती है। तो देखो ये चीफ मिनिस्टर जी का एक ट्विटर हैंडल है, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है हमारे चीफ मिनिस्टर जी का, उसका एक अनाउंसमेंट आया था ट्विटर पे, तो मैं वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे चीफ मिनिस्टर जी अशोक गहलोत जी, उनका ट्विटर हैंडल है, वहाँ पे इन्होंने एक मेंशन किया था एक चीज़। तो देखो इन्होंने क्या मैसेज दिया था, कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर को देखते हुए राज्य राज्य सरकार ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा आयोजित की जाने वाले दसवीं बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा स्थगित कर दी है। तो देखो टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसी भी स्टेट के लिए। आप किसी भी स्टेट में जाओ भारत के, तो टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड हमेशा हर जगह लगती है। अगर ये स्थगित करें तो ठीक है, बच्चों का मामला है कि काफ़ी बच्चे एक साथ एग्ज़ाम देते हैं, इसके अलावा एक चीज़ और मैं बता दूं, बोर्ड की परीक्षा स्थगित करने का कारण केवल कोरोना ही नहीं है। दूसरा कारण है कि अभी ज़्यादातर जो हमारा मैन पावर है ना, लोग सरकार को हमेशा लोगों की ज़रूरत पड़ती है। एग्ज़ाम कंडक्ट कराना बहुत ही एक बड़ा काम होता है, इसके लिए काफ़ी लोगों की ज़रूरत पड़ती है, पैसों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है। तो अभी जैसा इस, जो ये स्टेटमेंट है उससे मैं जितना अनुमान लगा पा रहा हूँ ना, तो दो महीने से पहले ये एग्ज़ाम हो नहीं सकती किसी भी हालत में, क्योंकि जब तक बोर्ड की एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो जाती ना, तो ये हमारी एग्ज़ाम लगना, ये RVUNL की कोई भी एग्ज़ाम लगना मुश्किल है। एक चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है, पर एक जो आईबीपीएस संस्था एग्ज़ाम ले रही है ना, उसका रिकॉर्ड ये है कि अगर वो चाहे, पिछली बार भी उसने कई बार ऐसा किया आईबीपीएस ने कि साठ दिन में वो सारा प्रोसेस ख़त्म कर देती है। इस बार कोरोना की वजह से डिले हो रहा है, पर फिर भी आईबीपीएस का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रहा है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में। तो जहाँ तक एग्ज़ामिनेशन डेट की बात है, तो मुझे ये लगता है कि जून और जुलाई में, जुलाई तक होना मुश्किल है, क्योंकि अभी कोरोना के केसेस राजस्थान में कम नहीं है। और अगर कोरोना के केस कम नहीं हुए ना, तो फिर अगस्त में भी मुश्किल हो जाएगा, फिर सितंबर अक्टूबर तक जाएगी। जैसा कि आपने अभी देखा होगा कि आईएएस की एग्ज़ाम की डेट है वो बढ़ चुकी है। यूपीएससी जो सबसे इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम है इस देश का, उसकी डेट भी अक्टूबर में कर दी है। तो कोई बड़ी बात नहीं है कि हमारी इस एग्ज़ाम की डेट भी आगे खिसक जाए, ठीक है। तो आप हर चीज़ के लिए तैयार रहिए, पर मैं आपसे ये बोलूँगा कि प्लीज़ तैयारी करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि बहुत मतलब बहुत से लोग जो है, काफ़ी लोग तैयारी करना छोड़ चुके हैं और वो यही सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम नहीं लगेगी, और अगर एग्ज़ाम फटाफट लग गई तो फिर उनका फेल होना निश्चित है। तो आप ऐसी गलती ना करें, कंटिन्यूस तैयारी करते रहें। आपके पास दो महीने हैं, आराम से आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। मैंने अपने चैनल पे जो है प्लेलिस्ट बना रखी है अलग-अलग एग्ज़ाम्स की, अलग-अलग सब्जेक्ट्स की, आप देख सकते हैं यहाँ पे। जैसे मैथ्स की अलग बना रखी है, ऑनलाइन प्रैक्टिस पेपर की अलग है, इंग्लिश की अलग है, Static GK की अलग है, और इसके अलावा Current Affairs की अलग है, मॉक टेस्ट की है, एक जीके स्ट्रैटेजी की है, इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट की है। तो आप इन सारी प्लेलिस्ट के अंदर जाके जो भी आपको वीडियो, जो भी टॉपिक आपको पढ़ना हो पढ़ सकते हैं। मैं कंटिन्यूस अब वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ताकि जो है कोर्स कंप्लीट करा सकूँ, ठीक है। तो बहुत से लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि जो है स्ट्रैटेजी के बारे में बताओ ये सब, तो मैं ऑलरेडी सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। प्लीज़ आप यहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके देख लिया कीजिए। यहाँ पे आप जैसे जैसे सपोज जीके स्ट्रैटेजी आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वीडियो ओपन हो जाएगी और यहाँ पे साइड में आपको जितनी भी वीडियोज़ है सारी दिख जाएंगी। टॉप मैंने अच्छे से मेंशन कर रखा है, मैं टाइटल पूरा अच्छे से डालता हूँ, ठीक है। तो जीके का सिलेबस है, किसी भी चीज़ का हो, चाहे जीके कहाँ से पढ़ें या 48 क्वेश्चन आएंगे नहीं आएंगे, अब तक के जितने भी नोटिफिकेशन है उसके आधार पे मैंने इसके बारे में वीडियो बनाई थी, तो सारी आप यहाँ से देख सकते हो।
तो आप प्लेलिस्ट में जाके मेरी सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि आप ये जो नोटिफिकेशन वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको डालना है energy dot Rajasthan dot government dot in, ठीक है। जैसे आप ये डालोगे, इसको हटा दो jvvnl को, ठीक है, ये आप एंटर कर दोगे तो आपका जो है होम गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान वाला ये टैग आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, रिक्रूटमेंट पे क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट पे जब आप क्लिक करोगे तो आपका ये पेज ओपन हो जाएगा, होम पेज, ठीक है। रिक्रूटमेंट पे आप डायरेक्ट क्लिक कर दो या मेन्यू से जाके आप करियर में जाके रिक्रूटमेंट को सिलेक्ट कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले ये जो फर्स्ट वाला लिंक आ रहा है ना, सीरियल नंबर में फर्स्ट वाला ही आ रहा है, recruitment 2021 in state power companies of Rajasthan for various post, इस पर क्लिक करके अप्लाई ऑनलाइन कर देना है, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन करने के बाद आपको ये, ठीक है, ये जो एक टेक्स्ट जो है चल रहा है ये, ठीक है, इस टेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसमें दे रखा है प्रेस नोट डेटेड 18/5/2021, इस पे जैसे आप क्लिक करोगे ना, इस पे क्लिक करते ही एक नया लिंक खुल जाएगा, नया पेज ओपन हो जाएगा और इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको इस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई भी डाउट हो, वैसे मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं, जो भी मुझे पूछा था आपने यूट्यूब पे, तो वो सारे डाउट मैंने क्लियर कर दिए हैं। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप जो है कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आंसर कर दूंगा। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे से पढ़ाई कीजिए क्योंकि एग्ज़ाम आने वाली है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।